नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष नाहकी हूँ और मेरे इस YouTube channel santosh Nahake में आपका स्वागत है। मेरे इस चैनल को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आज हम बात करेंगे पर्यावरण की। तो पर्यावरण यानी कि मन का पर्यावरण और मतलब मन का पर्यावरण, समाज का पर्यावरण। तो जो आज ये खबर आ रही है कि तेलंगाना हैदराबाद में एक महिला डॉक्टर की हत्या कर दी गई। तो मतलब जिस तरीके से उसको मारा गया इसकी मैं निंदा करता हूँ। और मतलब पर्यावरण, मन का पर्यावरण, लोगों का पर्यावरण जो है, मानसिक जो है वो कितना कहाँ तक नीचे गिर गया है इस पे से पता चलता है। और इसके पहले भी निर्भया कांड जो हुआ था उस पे भी लोगों ने बहुत आक्रोश व्यक्त किया था और इस बार में भी। तो ये जो है हम आगे बढ़ रहे हैं, हाँ हम आगे बढ़ रहे हैं, पर हम टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ रहे हैं और मानसिक जो लेवल है हमारा वो गिरते जा रहा है, नीचे नीचे गिरते जा रहा है। और मैं इसका बहुत निषेध करता हूँ कि ये घटिया जो लोग हैं, हाँ, ये ऐसी लोग समाज में कैसी कैसी पनपते जा रहे हैं, कैसी कैसी होते जा रहे हैं। तो अगर उस उन आरोपियों, अगर वो आरोपी मिलते हैं तो उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। तो बहुत सारे मैंने लोगों के कमेंट सुना हूँ कि उन्हें फांसी दी जाए सबके सामने, ऐसा मतलब आप अपने विचार उन्होंने रखे हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक महिला डॉक्टर जो लोगों की जान बचाती है तो उसी को जिंदा जलाया जाता है। हाँ, तो लोग कहाँ तक गिर सकते हैं। एक मनुष्य रहता है, मनुष्य तो ऐसा कर नहीं सकता है। जो नर्स थी वो लोगों की जान बचाने वाली थी और मतलब एक डॉक्टर थी और डॉक्टर का काम होता है जान बचाना, और उसी का आज मर्डर हुआ है कल। तो सारा भारत देश इस पर दुखी भी है और जल्द से जल्द मुजरिमों को पकड़ा जाए और उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। तो और इसके ऊपर एक मतलब उपाय होना चाहिए, अच्छा उपाय कि आगे से ऐसा न हो। हम्म, तो बहुत सारे लोग हैं वो जो आप अपने अपने तरफ से इनको सज़ा दी जानी चाहिए, ऐसा उनका कहना है, ताकि आगे में ऐसा क्राइम न हो, आगे में ऐसा क्राइम न हो और डरे लोग ऐसा कृत्य करने से, ऐसा घिनौना काम करने से। तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे कानून में बदलाव लाए गए हैं और मतलब जो लोगों का मानसिक लेवल है वो पूरा गिर चुका है। और अभी आप देखते हैं कि दिल्ली में पर्यावरण जो है वो समाज का पर्यावरण भी खराब हो चुका है। एक महिला, पचपन साठ साल की महिला का महिला का मर्डर हुआ है और बहुत सारे ऐसे घिनौने काम जो है वो हो रहे समाज में। तो इसका जिम्मेदार कौन है? हुँ? मेरा सवाल ये है कि ये इसके पीछे कौन है, कैसे ये सब ऐसे कामों को अंजाम देते हैं? इस पे इसके पीछे रिसर्च होना चाहिए और इसका सॉल्यूशन, इसका उपाय निकलना चाहिए ताकि ऐसे काम आगे में ना हो। तो thank you for watching my video और मैं बहुत अपना खेद व्यक्त करता हूँ इस काम के लिए कि ऐसा महिला डॉक्टर को मारा गया है। Thank you.